हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे। तो अभी गर्मी का मौसम आ गया है और थोड़ा आम का मौसम भी आ गया है, तो चटपटी सी चटनी का रेसिपी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर मैंने कच्चा मैंगो लिया है और ये मार्केट में इजली अवेलेबल हो जाता है। तो मैंने एक मैंगो लिया है और इसका चटनी मैं बना के आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, जो कि पाँच मिनट में बन के ये रेडी हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी यमी और चटपटी तीखी सी चटनी बन के ये तैयार हो जाते हैं। तो चलिए इसको अच्छी तरीके से छील लेते हैं। और ये चटनी ना गर्मियों में तो खाना बनता है और मैं ज़्यादातर गर्मी में चटनी का रेसिपी ही आप लोगों से हो सकता है शेयर करूँ, क्योंकि चटनी मुझे सब्ज़ी से ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अगर सब्ज़ी नहीं भी हो और ऐसे भी बनाने का मूड नहीं हो तो चटनी भी बना लीजिए। तो देखिए ये मैंने छील लिया है और आप भी बताना कि आप गर्मियों में कौन-कौन सा रेसिपी बनाते हो। तो इसको इस तरीके से कट कर लेते हैं और ये अभी ही हार्ड हो चुका है, इसका गुठली जो हार्ड है। तो मार्केट में तो ये दस पंद्रह दिन पहले से मिलना स्टार्ट हो गया था। ऐसे तो यहाँ कर्नाटका में, साउथ में तो ये सालों भर मिलते रहते हैं, क्योंकि इधर सांभर में ये डाला जाता है। तो इसका गुठली मैंने इस तरीके से निकाल लिया है और इसको बारीक कट कर लेंगे, पतला पतला ही। तो यहाँ गुठली उतना हार्ड भी नहीं था, थोड़ा बहुत हार्ड था, तो मैंने चाकू से ये कट हो गया इजली। तो इस तरीके से कट कर लेना है। और इधर मैंने गैस को ऑन किया है और इस पे एक पैन को गर्म करने रखा है। इसमें मैं एक मुट्ठी धनिया, खरा धनिया डालूंगी और आधा चम्मच जीरा और तीन सूखी लाल मिर्च और एक कश्मीरी सूखी लाल मिर्च मैंने डाला है। और इसको भून लेंगे जब तक सोंधा खुशबू इससे नहीं आने लगे। तो ये भून गया है और ये बहुत यमी टेस्टी बनते हैं। ऐसे तो आप कच्चा इसमें डाल दीजिए और हरी मिर्च लहसुन ये सब डालिए, लेकिन ये मेरी मम्मी ऐसा चटनी बहुत बनाया करती थी, तो मैंने सोचा आज ये इसी को बनाते हैं। और इसमें पाँच छः कलियाँ लहसुन के डाल दीजिए। अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो इसको आप मत डालिए। और टेस्ट के हिसाब से इसमें नमक डाल दीजिए, अगर कम होगा तो फिर बाद में डाल देंगे। तो इसमें थोड़ा सा ही पानी कर डाल के पीसिए, पहले ही पूरा भर के पानी मत डालिए क्योंकि ये पीसने में थोड़ा सा दिक्कत होने लगता है। तो इसको अच्छी तरीके से पीस लेते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और मेरे रेसिपी को शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड सर्किल में। तो यहाँ पे मैं चेक कर रही हूँ कि ये कैसा पिसा है तो अभी थोड़ा सा बाकी था। तो अब ये ऑलमोस्ट हो गया है, ऑलमोस्ट नहीं हो ही गया है। तो मैंने इसको एक छोटे से बाउल में डाल दिया है और ये देखिए चटपटी सी झटपट सी चटनी बन के रेडी है। आप बताना आपको ये रेसिपी कैसा लग रहा है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा प्लीज़। अब इसको दिखाती हूँ ये कितना यम्मी लग रहा है ना, खा लूँ तो बताना ये कैसा लग रहा है। तो फिर मिलूँगी अच्छे अच्छे रेसिपी के साथ। आप बताना आपको मेरा रेसिपी कैसा लगता है। तो अभी के लिए bye, take care, thank you.